How to remove F R P lock in Vivo 5G mobile. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके पास ये वीवो का मोबाइल जो कि अभी हमारे हाल में ही लॉन्च हुए जो वीवो के 5G फ़ोन आए हैं और इनमें लग गया Frp लॉक यानी कि गूगल आईडी पासवर्ड। आपने अपने मोबाइल फ़ोन को कर दिया रीसेट या फिर हार्ड रीसेट मार दिया और आप इसका पासवर्ड भूल चुके हैं। जब आप इसको करते हैं नेक्स्ट करके या फिर इससे आप इसके टर्म्स सारे एक्सेप्ट करने के बाद इसको नेक्स्ट नेक्स्ट करते हैं, फिर आपका यहाँ पर आके अटक जाता है गूगल वाले ऑप्शन पे। देखिए वेरीफाई योर अकाउंट, तो यहाँ पर आप इसको वेरीफाई नहीं कर पा रहे, अपना पुराना गूगल आईडी आपको याद नहीं है, पासवर्ड याद नहीं है, तो कैसे आप इसको बाईपास कर पाएंगे, आइए जानते हैं। Frp bypass करने के लिए आपको बैक कर लेना है। बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में वाईफाई कनेक्ट कर लेना है। तो आप जब इसको करेंगे यहाँ पे स्टार्ट, स्टार्ट करने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे दोस्तों। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर इस तरीके से बैक आना है और यहाँ पर आपको मिलेगा वाईफाई वाला ऑप्शन। तो अपने मोबाइल फ़ोन में वाईफाई कनेक्ट कर लेना सबसे पहले। आपको यहाँ पे अपना इंटरनेट एक्सेस करना जरूरी है, किसी भी तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन में इंटरनेट एक्सेस करना है। तो हमने वाईफाई कनेक्ट कर लिया, देखिए यहाँ पे वर्मा हाउस से कनेक्टेड दिखा रहा है। फिर आपको यहाँ पर बैक आ जाना है। बैक आने का दोस्तों यहाँ पे देखिए हमारा फर्स्ट पेज आ गया। फिर आपको यहाँ पर देखिए ये जो वॉल्यूम अप एंड डाउन वाले जो बटन दिख रहे हैं, आपको इन दोनों बटन को कुछ तरीके से प्रेस करना है एक साथ।
Press and hold both volume keys.
प्रेस करने का दोस्तों कुछ तरीके का ऑप्शन आपको शो होगा। फिर आपको यहाँ पर ये दोनों बटन छोड़ देने हैं और यहाँ पे आपको इसको टर्न ऑन कर देना है। जैसे आप इसको टर्न ऑन करेंगे फिर आपको दोबारा से इसको दोनों बटन को इस तरीके से प्रेस करना है। जब आप इसको दोबारा से दबाएंगे तो यहाँ पे देखिए आपका टॉक बैक अनेबल हो जाएगा।
TalkBack on. Welcome to TalkBack.
तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा टॉक बैक अनेबल हो गया।
Welcome to TalkBack.
अगर इस तरीके से आपको टॉक बैक अनेबल नहीं होता है तो आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं।
Page 1 of 5. TalkBack is a screen reader intended for situations or people who have difficulty seeing the screen.
देखिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पे पहले इसको बंद करके दिखा देता हूँ।
TalkBack off.
यहाँ हमारा टॉक बैक ऑफ हो गया। अब अगर आपका इस तरीके से टॉक बैक अनेबल नहीं होता तो आप यहाँ पे सेकंड ऑप्शन में जब करेंगे टच, फिर यहाँ पे मिलेगा टॉक बैक वाला ऑप्शन, इसको आपको टच करना है और यहाँ पर इसको करना है इस तरीके से टॉक बैक ऑन।
TalkBack on. Welcome to TalkBack. Welcome to TalkBack. Page 1 of 5. TalkBack is a screen reader.
तो यहाँ हमने इसकी वॉल्यूम थोड़ी सी कम कर दी है ताकि आपको समझ में आया है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो इस तरीके से आपको पहले टॉक बैक ऑन कर लेना है। आप दोनों में से कोई भी तरीका यूज कर सकते हैं। फिर दोस्तों आपको इस तरीके से यहाँ पर उल्टा एल बनाना है और यहाँ पर आपको मिलेगा वाइल यूजिंग द ऐप, तो आपको इसको करना है टच। जैसे आप इस पर करेंगे डबल टैप तो आपके सामने कुछ तरीके का ऑप्शन शो हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पर टच करना है यूज वॉइस कमांड वाले ऑप्शन पे। जैसे दोस्तों आप इस पर करेंगे टच तो यहाँ पर आपको देखिए फ्रेंड्स डबल टैप करना है। डबल टैप करने के बाद जैसे जैसे मैं बोलूंगा उस तरीके से आपको फॉलो करना है। देखिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पे कर रहा हूँ double tap, Google Assistant, open YouTube,
Opening.
YouTube.
तो यहाँ पे दोस्तों देखिए हमने अपने मोबाइल फ़ोन में यूट्यूब एक्सेस कर लिया है। अब आपको यहाँ पर वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन इन दोनों बटन को इस तरीके से दोबारा से दबाना है और आप देखेंगे कि यहाँ पे हमारा टॉक बैक ऑफ हो चुका है। अब इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे टच करना है। जैसे आप इस पे करेंगे टच, यहाँ पे आपको मिलेगा सेटिंग्स वाला ऑप्शन, तो आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे करना है टच। फिर आपको दोस्तों यहाँ पर मिल जाएगा हिस्ट्री एंड प्राइवेसी वाला ऑप्शन, तो आपको इस पे करना है टच। फिर आपको यहाँ पे टच कर लेना है यूट्यूब टर्म्स ऑफ सर्विस वाले ऑप्शन पे। जैसे दोस्तों आप इस पे करेंगे टच, तो यहाँ पे आप क्रोम वाले ऑप्शन में आ जाएंगे। फिर आपको करना है सो एक्सेप्ट, एक्सेप्ट करने का इसको कर देना नो थैंक्स। नो थैंक्स करने का दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको पेज नंबर वन दिख रहा है, तो यहाँ पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको न्यू टैब ओपन कर लेना है। न्यू टैब ओपन करने का यहाँ पे सर्च में लिखना है वी एन रोम। जैसे दोस्तों यहाँ पे आप लिखेंगे वी एन रोम तो यहाँ पे आपके सामने शो हो जाएगा। तो आप इसमें V N ROM F R P bypass को ओपन कर लीजिएगा। तो V N ROM bypass open करने के बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा बाईपास गूगल अकाउंट, तो आपको इस पर करना है टच। इस पर टच करने का दोस्तों आपके सामने कुछ तरह इंटरफेस शो हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पर पेज को सिलेक्ट करना है ऊपर की तरफ, यहाँ मिलेगा सेटिंग्स वाला ऑप्शन, तो आपको इस पर करना है टच। तो सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे टच करने का दोस्तों आपके सामने कुछ तरह इंटरफेस शो हो जाएगा। फिर अपने पेज को स्लाइड करना है ऊपर की तरफ और यहाँ पर आ जाना सिस्टम वाले ऑप्शन में। जैसे दोस्तों आप इस पर करेंगे टच तो आपके सामने कुछ तरह इंटरफेस शो हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पर दोस्तों रीसेट ऑप्शन वाले ऑप्शन पे करना है टच। इस पे टच करने का दोस्तों यहाँ पर मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग्स वाला ऑप्शन, तो आपको इस पे करना है टच। जैसे दोस्तों आप इस पे करेंगे टच तो यहाँ पे आपके सामने नीचे मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग्स वाला ऑप्शन, तो आपको इस पे टच कर देना है। और यहाँ पे दोबारा से आपको दोस्तों रीसेट ऑल सेटिंग वाले ऑप्शन पे करना होगा टच। जैसे दोस्तों आप इस पे करेंगे टच तो यहाँ पे देखिए हमारी सेटिंग रिस्टोरिंग हो रही है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, तो प्लीज़ दोस्तों यहाँ पे आप कुछ देर के लिए वेट कर लीजिएगा। आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक बंद होकर चालू होगा, फिर आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ऑन होने देना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा मोबाइल फ़ोन बंद होकर दोबारा से चालू हो रहा है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, तो हमारा मोबाइल फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है। यहाँ पे थोड़ा सा दोस्तों समय लेगा, तो आपको वेट करना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा मोबाइल फ़ोन रीसेट होने के बाद दोबारा से ऑन हो गया है। फिर आपको इसको करना है स्टार्ट। स्टार्ट करने का इसको करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने का दोस्तों यहाँ पे एक बार फिर से आपको नेक्स्ट कर देना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा मोबाइल फ़ोन वाईफाई से डिस्कनेक्ट हो चुका है, हमने क्योंकि सारी सेटिंग रीसेट कर दी है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को दोबारा से वाईफाई से कनेक्ट कर लेना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने अपना पासवर्ड डाल दिया है। फिर इसके बाद हम इसको कर रहे हैं कनेक्ट। कनेक्ट करने का देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा मोबाइल फ़ोन वाईफाई से कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पे जस्ट अ फ्यू मोमेंट आ रहा है। तो यहाँ पर हमने अपने मोबाइल फ़ोन की सारी सेटिंग को रीसेट कर दिया है। तो यहाँ पर आप जब इसका सेटअप आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पे मिलेगा डोंट कॉपी वाला ऑप्शन, तो आपको इस पर करना है टच। और यहाँ पर दोस्तों हम आपको एक बार फिर से दिखा देते हैं कि हमारा मोबाइल फ़ोन जो है पासवर्ड मांग रहा है। तो इस तरीके से आपको जब चेक करने को मिलेगा तो यहाँ पर चेकिंग इन्फो के बाद आपका यहीं पे गूगल आईडी पे फ़ोन रुक जाएगा।
फिर से दोस्तों आपको बैक कर लेना है और फर्स्ट पेज पे आ जाना है जो हमारा सबसे शुरू का पेज था स्टार्ट वाला। फिर आपको दोबारा से अपने मोबाइल फ़ोन में टॉक बैक को एक्सेस करना है इस तरीके से। दोनों वॉल्यूम की को दबाना है आपको, volume up and volume down, और यहाँ से टॉक बैक को टर्न ऑन करना है। टर्न ऑन करने का दोस्तों अब इसको आपको दोबारा से दबाना पड़ेगा दोनों बटन को, और आप देखेंगे कि यहाँ पे हमारा टॉक बैक एक्सेस हो चुका है। अब आपको इस तरीके से उल्टा एल ड्रॉ करना है और फिर आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा यूज वॉइस कमांड्स वाला ऑप्शन। तो फिर से दोस्तों हमें वही सेटअप फॉलो करना जो हमने पहले किया था, लेकिन उसमें कुछ चेंजिंग होगी जो मैं आपको बताने वाला हूँ। पहले आपको यहाँ पे टच करना है use voice command and then double tap करना है use voice assistant, open YouTube.
Opening YouTube.
अब आपको दोस्तों टॉक बैक को बंद करना होगा volume up and volume down की मदद से। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे हमारा टॉक बैक ऑफ हो गया है। अब आपको दोबारा से प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे करना है टच, फिर आपको करना है सेटिंग वाले ऑप्शन पे टच, और यहाँ पे आपको टच कर देना है हिस्ट्री एंड प्राइवेसी पे। फिर आपको यूट्यूब टर्म्स ऑफ सर्विस पे ओपन कर लेना है इस तरीके से, और यहाँ पर न्यू टैब ओपन कर लेना है इस तरीके से टच करके न्यू टैब आपको ओपन कर लेना है। न्यू टैब ओपन करने का दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च करना है फिर से वी एन रोम। तो देखिए friends V N ROM F R P bypass जो हमें मिल जाएगा यहाँ पे वी एन बाईपास। फिर आपको दोबारा से फर्स्ट लिंक को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आप दोस्तों आपको टच करना है स्क्रीन स्मार्ट लॉक वाले ऑप्शन पे। इस पे टच करने का दोस्तों आपके सामने इस तरह इंटरफेस शो हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है पैटर्न। तो पैटर्न वाले ऑप्शन पे करना है टच और यहाँ पे अपना मनचाहा कोई भी पैटर्न आपको ड्रॉ कर देना है। फिर आपको करना है नेक्स्ट। फिर आपको दोस्तों सेम वही पैटर्न ड्रॉ करना है जो आपने फर्स्ट टाइम करा था ड्रॉ। फिर आपको करना है इसको कंफर्म। कंफर्म करने का दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर कुछ तरह का इंटरफेस शो हो रहा है। फिर आपको यहाँ पर करना है यस I am इन। फिर आपको इसको करना है गॉट इट। गॉट इट करने का दोस्तों यहाँ पर देखिए अपने मोबाइल फ़ोन को इस तरीके से लॉक करके अनलॉक करना है और देखना है कि हमारा लॉक चेंज हुआ है कि नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा पैटर्न लॉक चेंज हो गया और यहाँ पर पहले पिन जो शो कर रहा था यहाँ पर पैटर्न लॉक मांग रहा था, हम इसको करेंगे बैक। बैक करने के बाद इस तरीके से आपको शुरू वाले पेज पे आ जाना है। फिर आपको इसको दोस्तों करना है स्टार्ट। स्टार्ट करने के बाद आपको इसको करना है नेक्स्ट। यहाँ पे लोकेशन सेलेक्ट कर लेना है। फिर सारे टर्म्स जो है इनको आपको एग्री कर लेना है। फिर आपको नेक्स्ट कर देना है गेटिंग योर फोन रेडी। फिर आपको यहाँ पे करना है डोंट कॉपी। डोंट कॉपी करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे चेकिंग इन्फो आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पहले हमारा पिन नंबर मांग रहा था, यानी पिन वाला पासवर्ड। अब यहाँ पे हमने जो पैटर्न ड्रॉ किया तो वही पैटर्न हमें यहाँ पे ड्रॉ करना है। तो देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पर वही वाला पैटर्न ड्रॉ कर दिया है और यहाँ पे हमारा गूगल बाईपास हो गया फ्रेंड्स। देखिए अब स्किप वाला ऑप्शन आ रहा है जो पहले नहीं आ रहा था।
स्किप करने के बाद फिर आपको यहाँ पे दोबारा से स्किप कर देना है। फिर आपको यहाँ पर गूगल सर्विस का ऑप्शन आएगा, फिर आपको यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना है इस तरीके से और फिर आपको इसको करना है नेक्स्ट। फिर आपको इसको कर देना है ओके। ओके करने के बाद यहाँ पे आएगा गेटिंग योर फोन रेडी। फिर आपको इसको दोस्तों कर देना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने का दोस्तों आप देखेंगे फिर से आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है और यूज नाउ वाले ऑप्शन पे करना है टच। यूज नाउ ऑप्शन पे टच करने का दोस्तों आप देखेंगे कि आपका यहाँ पर वीवो का 5G वाला जो मोबाइल है वो आपका Frp bypass हो चुका है। तो इस तरीके से आप मोस्टली वीवो के 5G के मोबाइल को Frp bypass कर सकते हैं। हमारा जो ये दोस्तों वीवो का मोबाइल है वो है, मैं आपको मॉडल नंबर चेक करा देता हूँ, Vivo Y35। तो इस तरीके से आप Vivo Y35 का Frp bypass कर सकते हैं और सेम इसी ट्रिक को फॉलो करके मोस्टली वीवो 5G मोबाइल के Frp bypass कर सकते हैं, यानी कि गूगल अकाउंट को रिमूव कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ को लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.